नमस्कार दोस्तों, कैसे आप सब? आशा करता हूँ मस्त होंगे। दोस्तों आज इस वीडियो में हम एक ऐसी सब्जी के बारे में चर्चा करेंगे जो कि अक्टूबर के महीने में बहुत ही पसंद की जाती है और उसका यदि आप उत्पादन कर लेते हैं तो आपको उसका प्रॉफिट भी बहुत ही बढ़िया मिलता है। आप कैश कीजिए वो कौन सी सब्जी है। वो सब्जी ऐसी सब्जी है जो कि उसको कच्चा भी खाया जाता है और उसकी हम सब्जी भी बनाते हैं, चाहे वो पनीर हो, चाहे वो आलू हो, गोभी हो। इसके साथ में उसका जो जोड़ है वो बहुत ही बेजोड़ है। उसका नाम मैं आपको बताऊं वो है मटर, खासकर अगेती मटर। अक्टूबर के महीने में अगेती मटर की बहुत ही डिमांड होती है। दीपावली के समय पर जो सबसे ज़्यादा खाई जाने वाली सब्जियां है, मार्केट पर आप देखेंगे धूम रहेगी मटर की। चलिए आज इस वीडियो हम मटर की खेती के बारे में संपूर्ण जानकारी लेंगे और ए टू जेड जानकारी लेंगे, पांच पॉइंटों के आधार पर लेंगे और वीडियो के अंत में होगी विशेष बात। विशेष बात मैं आपको बताऊंगा रोग प्रबंधन के बारे में, क्योंकि आप यदि रोग प्रबंधन कर लेते हैं तो आपकी फसल जो है वो अच्छे दाम आपको देकर जाती है। वीडियो की शुरुआत करते हैं। मैं हूं राकेश साहू, आप देख रहे हैं Agro Jeevan बातें किसान की। ये आपका अपना चैनल है। इस चैनल पर आपको जो भी जानकारी दी जाती है वो एक किसान की दृष्टि से दी जाती है, किताबी बातें नहीं होती। जो हमने अनुभव लिए हैं उसके आधार पर ही आपको हम देते हैं। पहले पॉइंट को जानते हैं तो पहले पॉइंट में ज़मीन की तैयारी। ज़मीन की तैयारी सब आप जानते हैं, आपको कल्टीवेटर चलाना है, पाटा चलाना है, ज़मीन को लेवल करना है। लेकिन दो पॉइंटों के आधार पर ज़मीन की तैयारी आप करेंगे। पहला पॉइंट होगा, आप समतल ज़मीन पर लेते हैं तो आप चाहें तो बेड विधि से बीज की रोपाई करेंगे तो आपको बारिश अगर ज़्यादा हो भी जाती है तो आपको समस्या नहीं आती, इसलिए आप अगर हो सके तो बेड निकाल कर करें। बेड की जो चौड़ाई रहेगी, बेड टू बेड की जो चौड़ाई रहेगी, जो हम लाइन निकालेंगे वो निकालेंगे साढ़े तीन फीट के लगभग, ठीक है। साढ़े तीन फीट से लेकर चार फीट तक आप रखें, ज़्यादा उसकी चौड़ाई आपको रखने की ज़रूरत नहीं है। फिर आप उसके ऊपर जो है सीड लगाएंगे। बेड बनाने के पहले आपको क्या करना होगा, अगर आपके पास सड़ी गली गोबर खाद है तो लगभग चार ट्राली प्रति एकड़ के हिसाब से आपको गोबर खाद पहले ही बेड निकालने के पहले आप डाल लें उसको, और इसके बाद फिर आप रेजर चला दें तो वो जो खाद है वो मिक्स हो जाती है आपकी। अब हम दूसरे पॉइंट को जानें तो वो है बेसल खाद। बेसल खाद में आप क्या करेंगे, बेसल खाद में सबसे पहले तो आपको गोबर खाद लेनी है। दूसरा, आप डीएपी की मात्रा पचास के जी प्रति एकड़, एसएसपी की मात्रा दो बैग यानी कि सौ के जी प्रति एकड़ और पोटास यानी कि एमओपी की मात्रा पच्चीस के जी प्रति एकड़ के हिसाब से ले सकते हैं। साथ में आप सल्फर की मात्रा ज़रूर ऐड करें पाँच के जी प्रति एकड़ के हिसाब से। और आप चाहें तो सीविड यानी कि सागारिका जो होता है एप्को कंपनी का, उसका भी इस्तेमाल आप कर सकते हैं, तो आप देखेंगे उसके आपके बेहतर रिजल्ट मिलेंगे। अब हम जानते हैं तीसरे पॉइंट को। तीसरा पॉइंट है सही समय, बहुत ही महत्वपूर्ण है। सही समय अगर चुनाव नहीं करते हैं तो आपकी फसल जो है जर्मिनेट नहीं होगी, जर्मिनेट होगी तो उगने के बाद फिर उकटा रोग लग जाएगा, बारिश आ जाती है तो आपका जर्मिनेशन ही नहीं होगा, ये सारी समस्याएं आती है। तो सही समय जो इसका है वो अगेती वाले का पंद्रह सितंबर के बाद। तो पंद्रह सितंबर के बाद अक्टूबर के महीने तक यदि आप बिजाई करते हैं, पंद्रह दिन का समय होता है, तो वह जो हमारी फसल है वो अगेती कहलाती है। उसके पहले आप जल्दबाजी ना करें, क्योंकि तापमान तेज़ होता है, धूप तेज़ होती है, आपकी फसल जो है वो उग तो जाती है लेकिन फिर वो सर्वाइव नहीं कर पाती है। इसलिए पंद्रह सितंबर के बाद का समय आप चुनाव करें। दूसरा, उस समय पर भी आपको बारिश की स्थिति देखनी पड़ेगी। यदि ज़्यादा बारिश हो तो फिर आप थोड़ा सा लेट हो जाएँ, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर आप बारिश ज़्यादा होती है और उसको लगा देते हैं तो फिर आपको दिक्कत होती है। तो ये रहा सही समय। और तापमान की हाँ बात करें तो तापमान आपका तीस डिग्री से नीचे होना चाहिए, पच्चीस डिग्री तीस डिग्री के बीच में आपका दिन का तापमान होना चाहिए। रात का टेम्परेचर तो कम हो जाएगा आपका बीस डिग्री के लगभग में, तो फिर आप उसकी बिजाई कर सकते हैं। एक तरीका और है, यदि ओस गिरना चालू हो जाती है अच्छे से तो आप समझ लें कि वो सही समय आपका आ चुका। अब हम जानते हैं बीज की मात्रा और वैरायटी के बारे में। तो वैरायटियों में हम देखें तो जी एस टेन जो कि एडवांटा कंपनी का आती है, बहुत ही बढ़िया वैरायटी है। आज़ाद थ्री, उसका भी इस्तेमाल आप कर सकते हैं। इसके अलावा आप जो है अर्किल का इस्तेमाल कर सकते हैं, बहुत ही बढ़िया वैरायटी है इसकी। और फिर ए पी थ्री, ये चारों वैरायटी बहुत ही बढ़िया हैं। बीज की मात्रा की बात करें तो अगर आप सीडल की विधि से करते हैं या छिड़काव विधि से करते हैं तो उसकी जो मात्रा आपको चालीस के जी प्रति एकड़ से लेनी पड़ेगी। लेकिन यदि आप बेड विधि से करते हैं तो मात्रा थोड़ी कम हो सकती है, पाँच से दस के जी, यानी कि तीस के जी से लेकर पैंतीस के जी तक आपका बीज लगेगा। अब हम जानते हैं बोने का तरीका और बीज उपचार। बोने का तरीका सीधी सी बात है, यदि आपने बेड लगाई है तो फिर आप तो हाथ से लगवाएंगे, या फिर आजकल जो मशीनें आ गई हैं हैंडमेड वाली, हैंड से चलने वाली सीडल, हमारी छोटी सीडल होती हैं, कोई दो लाइन वाली होती है, कोई सिंगल लाइन वाली होती है, उसका इस्तेमाल आप कर सकते हैं। बीच से बीच की जो दूरी है आपको छः इंच रखनी है, ठीक है। और लाइन टू लाइन की जो दूरी है, एक तो बेड की बेड टू दूरी आपकी तीन फीट से साढ़े तीन फीट रहेगी, दूसरा सीड टू सीड यानी कि एक लाइन पर आप दो लाइन चलाएंगे, ठीक है, तो उसके जो बीच की जो गैप रहेगा वो रहेगा लगभग नौ इंची का। आप जिगजैग विधि से उसका आप बुआई कर दें। अगर सीडिल से करते हैं तो फिर आप सीडिल से लगाएंगे या फिर छिड़काव विधि से करेंगे। अब बीज उपचार की बात करें तो बीज उपचार के लिए आप थायरम या फिर साफ पाउडर जो कि यूपीएल कंपनी का आता है, या फिर रेडोमिल गोल्ड का भी इस्तेमाल आप कर सकते हैं। सीड ट्रीटमेंट बहुत ही आवश्यक है। एक रोग जो सबसे खतरनाक होता है वो है उकटा रोग। उकटा रोग की रोकथाम सिर्फ आपका बीज उपचार से हो सकती है। इसके बाद आप स्प्रे करते रहें, कुछ नहीं होने वाला उसका, ठीक है। तो आपको बीज उपचार जो है बहुत ही आवश्यक है। आप चाहें तो इसके साथ में इंसेक्टिसाइड का इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे क्लोरो वगैरह का इस्तेमाल आप कर लें, या गाउचो जो कि बायर कंपनी का आता है उसका भी इस्तेमाल आप कर सकते हैं। तो ये जानकारी आपको कैसी लगी हमें प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताओ। इस वीडियो पर हमें एक हज़ार लाइक आपसे चाहिए है। हम उम्मीद करते हैं कि आप इस टारगेट को ज़रूर पूरा करेंगे। अगर आप एक हज़ार लाइक का टारगेट कर देते हैं तो फिर हम अगला जो वीडियो है इसका जो जोड़ीदार है वो है आलू, वो भी अगेती यदि हम करते हैं तो फिर हमें सोने पर सुहागा जैसी बात हो जाती है। तो उसका वीडियो हम लाके आपको चैनल पर देंगे, तो आपको आलू की अगेती खेती के बारे में जानकारी मिल सकती है। यदि आप एक हज़ार लाइक का टारगेट आपको रख रहे हैं, आपको करना पड़ेगा। अब हम जानते हैं वीडियो की विशेष बात। तो रोग प्रबंधन में मुख्यतः तीन प्रकार के रोग इसमें देखने को मिलते हैं।
उसमें हम देखें कि एक तो उकटा रोग जो कि हमने पहले आपको बता दिया है, दूसरा है इसमें पाउडरी मिल्ड्यू और तीसरा है इसमें आपका इल्ली, ठीक है। बीज के अंदर जो फलियां होती हैं मटर की, उसके अंदर इल्ली होती है, हो जाती है आपकी और वो पूरे फल को ख़राब कर देती है। तो सबसे पहले उकटा की बात करें तो उकटा रोगों के लिए आपको मैंने पहले बता दिया है, साफ पाउडर, थायरम या फिर रेडोमिल गोल्ड का इस्तेमाल आप कर सकते हैं बीज उपचार के लिए, ठीक है। इसके अलावा अगर हम बात करें पाउडर मिल्ड्यू की, तो पाउडर मिल्ड्यू के लिए आप समय समय पर सल्फ़र का इस्तेमाल करते रहें स्प्रे के माध्यम से, तो आप देखेंगे आपकी फसल पर पाउडर मिल्ड्यू नहीं आती है। यदि आ जाती है तो फिर आपको इस्तेमाल करना है जोल ग्रुप के जितने भी फंगिसाइड हैं, जैसे डाइफेनाकोनाजोल है, टेबिकोनाजोल है, आप इनका इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर ब्रांड की बात करें तो कस्टोडिया है, उसकी मात्रा आप चार सौ एम एल प्रति एकड़ हिसाब से रख सकते हैं, नेटिवो की मात्रा आप ले सकते हैं। इसके अलावा आप चाहें तो स्वाधीन, जो कि सस्ता फंगिसाइड है आपका, टेबिकोनाजोल होता है और साथ में उसमें पाउडर फार्म पर सल्फर भी होता है, उसका इस्तेमाल आप कर सकते हैं चार सौ ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से। तो आप देखेंगे अगर पाउडर आ भी जाती है तो वो कंट्रोल हो जाती है। अब इल्लियों की बात करें तो इल्लियों के लिए आप समय समय पर इंसेक्टिसाइड आपको स्प्रे करने पड़ेंगे, जो रसचूसक कीट है उनके लिए भी और इल्लियों के लिए। उसमें आप कॉम्बिनेशन बना के चलें, एक रसचूसक के लिए और एक अब इल्लियों के लिए। तो उसमें हम देखते हैं प्रोफेनोसाइपर है, क्लोरोसाइपर है, इनका इस्तेमाल आप कर सकते हैं। आप चाहें तो सिंजेंटा कंपनी का अलीका का इस्तेमाल कर सकते हैं, जिसमें कि लैम्डा प्लस आपका थाइमाथक्सम होता है। और इसके अलावा फिर इमामेक्टिन बेंजोइट ज़्यादा अगर इल्ली हो जाती है तो, और साथ में एसीटा या इमिडा या फिर थाइमाथक्सम या फिर कर्टाफ हाइड्रोक्लोराइड, किसी का भी आप चयन करें साथ में इमामेक्टिन बेंजोइट के, तो आप देखेंगे कि आपकी फसल पर इल्लियों की समस्या नहीं रहती है। दोस्तों ये जानकारी आपको कैसी लगी प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। यदि आपका कोई सुझाव हो, कोई सलाह हो चैनल के लिए, तो आप ज़रूर लिखें हमें। आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक नमस्कार, जय हिंद, जय किसान, जय जवान।